आप पिछले वीडियो में देखे थे कि एमसीबी काउंट करने का फार्मूला क्या होता है, और आज के वीडियो में मैं आपको MCH काउंट करने के फार्मूले के बारे में बताने वाला हूं। और फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर वीडियो लाइक करना ना भूलें और पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं MCH काउंट करने के लिए जो उसका फार्मूला होता है, यानी कि M C H equal to total H B हमारा जो जितना होता है, यानी कि H B multiply ten divided by total R B C करेंगे, ये इसका फार्मूला होता है। तो आपको मैं प्रैक्टिकली एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ। जैसे एग्जांपल सपोज that आप मान लो कि अगर पेशेंट का एच बी फाइव बारह पॉइंट पाँच है तो डिवाइडेड बाई टेन हम multiply ten divided by four point one, तो बारह पॉइंट पाँच मल्टीप्लाई टेन इक्वल टू ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस और डिवाइडेड बाई आरबीसी यानी कि फोर पॉइंट वन। तो जो हमारा रिजल्ट निकल के आएगा, जैसे कि M C H M C H का जो रिजल्ट निकलेगा वो हो जाएगा, जब इतना हम डिवाइडेड करेंगे तो थर्टी पॉइंट फोर। जो इसका यूनिट होता है वो पिकोग्राम यानी कि पीजी, इसका फुल फॉर्म होता है पिकोग्राम, हम इसका यूनिट होता है और जिसकी हम हम माप करते हैं। तो ऐसे आप कैलकुलेट कर सकते हो।
उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो एक बार फिर से लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।